नमस्का दोस्तों, आपका चित पर चित दोस्त कमल सिंग माड़ला SPL Health Channel में आपका स्वागत करता हूँ जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि हम प्राक्रितिक रूप से, डाविटीज से, शूगर से कैसे, जड़ से निजात पा सकते हैं उसी तरह मैं आपको आज बताऊंगा कि हम हायर ब्लड प्रेसर से कैसे निजात पा सकते हैं हमारे संस्कृति में, हमारे प्रैचेन हत्यास में बहुत ऐसी सी हमूल्य जड़ी बूटी हैं जिसके द्वारा हम प्राक्रितिक रूप से अपने स्रीर को पूल रूप से सुन्दर और स्वस्थ बना सकते हैं और हम हरे एक बीमारियों का इलाज कर सकते हैं वो भी जड़ से, बिना किसी नुक्सान पहुचाए अपने स्रीर के अंगों को तो लीजिए मैं आपको बताता हूँ कि हायर ब्लड प्रेसर को कैसे जड़ से खतम किया जा सकता है ये पेड़ पंदरा सौ मीटर की उंचाई से लेके पच्ची सौ मीटर की उंचाई तक पाया जाता है जाद अकर हमालिया में पेड़ पाया जाता है और इसके पत्ते नुकीले होते हैं ये पेड़ में फूल तीन परकार से आते हैं और तीन परकार के ही पेड़ होते हैं एक लाल कलर का एक गुलाबी कलर का और एक स्पेद कलर का अब जो इसमें लाल कलर के फूल आते हैं वो बहुत बहुमल्य आस्दी है इसका हम अगर पांच फूल रोजानना तौर पे एक गलास पानी में इसको मेस करके इसका जूस बनाएं ताजे फूलों का और 45 दिनों तक सुबह उटके पिएं तो हम हायर ब्लड ब्रसर को पूरन रूप से जड़ से खतम कर सकते हैं पर एक और ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आप एलोपेटिकी मेडिसन खा रहे हैं उसके साथ साथ डूस को कम करते जाएए और मनीटरिंग करते रहेए जैसे जैसे आप हरे एक दिन सुबह उटके एक गलास ब्रस का जूस पियेंगे और हमारा बीपी जो है धीरे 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 कंट्रॉल होता जाएगा हमारे स्रीर के अंदर जो जमा पड़ा है टॉकसिटी है उस सारी की सारी हमारे निकलती जाएगी और हमारी सारी नसों में जो नसे हमारी केल्सियम की बाया से ब्लॉक हुई च पड़ी है उस सारी के सारी खुल जाएंगी और हम पूर्ण रूप से अच्छी जिंदगी और स्तंतर जिंदगी जियेंगे बिने साइड फैक्ट के तो आप मुझे ये बताया कि मेरा वीडियो कैसे लगा इसको लाइक शेयर और सबस्का धन्यवाद